हमने शुरू किया था work and energy, जिसका आज हम देखने वाले हैं लेक्चर नंबर 3, that means lecture 1 2 already covered है। एंड इसमें हम बात करेंगे उन सारी चीजों के बारे में जो भी मेंशन्ड है आपके page number 25 to 28। This is from class 9. My name is Shubham Jha, an educator by choice, a certified memory coach and a creative learner. And students, आगे बढ़ने से पहले एक बात बताना चाहता हूं, अगर आपको इन चैप्टर्स के नोट्स चाहिए और, और भी स्टडी मटेरियल्स चाहिए तो आप ज्वाइन करिए हमारे टेलीग्राम चैनल को, जो कि खाली ना-, क्लास 9 के स्टूडेंट्स के लिए है। चैनल का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कमेंट्स में भी पिन कर दिया है और यहाँ पे आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा है क्लास 9 शुभम, टेलीग्राम पे सर्च करके भी आप ज्वाइन कर सकते हो। इस चैप्टर को हमने, जैसा कि मैंने आपको बताया, लेक्चर 1 2 3 में कवर किया है। लेक्चर नंबर 1 में हमने बात किया था वो सारी चीजों के बारे में जो 18 टू 21 पेज नंबर पे था टेक्स्ट बुक के। लेक्चर नंबर 2 में हमने बात किया 22 टू 24 पेज नंबर की, और इस लेक्चर में हम बात करेंगे 25 to 28, and this is the last lecture from this chapter. तो आज ये चैप्टर का हो जाएगा स्वाहा, सारे न्यूमेरिकल्स भी कवर कर लिए हमने। स्टूडेंट्स, इस चैप्टर में हम सबसे पहले जिस चीज के बारे में बात करने वाले हैं, दिखा रहा हूं मैं आपको, वो है law of conservation of energy. अब इसका मतलब क्या होता है मैं आपको बहुत अच्छे से बताता हूं। यहां पे तीन इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। जैसे कि पहली बात जो आपको इसमें सीखना है, आगे हम सब कुछ प्रूव करने वाले हैं, वो है energy can neither be created nor be destroyed. तो ना तो energy को आप क्रिएट कर सकते हो और ना तो उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हो। हम इसको प्रूव करने वाले हैं, ठीक है। दूसरा जो इंपॉर्टेंट लाइन है जो अगर एग्जाम में पूछा जाता है तो आपको लिखना पड़ेगा, वो है it can be converted from one form to another. मतलब energy ना तो बनेगा ना तो डिस्ट्रॉय होगा, बस एक फॉर्म ऑफ energy को दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट किया जा सकता है। तीसरा वाला पॉइंट है the total amount of energy in the universe always remains constant. अब देखो, ना तो तुम बना पा रहे हो, ना तो तुम खर्च कर पा रहे हो, डिस्ट्रॉय कर पा रहे हो, तो जितना है उतना ही रहेगा, तो इट ऑलवेज रिमेन्स कांस्टेंट। एकदम सिंपल है, तीनों पॉइंट देख लीजिए एक बार। मूविंग फर्दर, आप सबको पता है कि sun ultimate source of energy है, लेकिन अगर मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं कि सन के पास energy किस फॉर्म में है, तो आप कहोगे कि हीट एंड लाइट के फॉर्म में है, लेकिन ये सही नहीं है। सन के पास जो एक्चुअल energy है, इनिशियल energy जो सन के पास है, that is in form of nuclear energy. कौन से फॉर्म में है? Nuclear energy. Now this nuclear energy जब हमारे पास आता है तो it gets converted into heat और लाइट energy. नया था, सीख लिया। कितने लोगों को पहली बार ये बात पता चला है, नीचे कमेंट करके बताना। ओके, तो अगर ये क्लियर है तो इनिशियली न्यूक्लियर energy था, बाद में क्या बन जाता है वो हीट एंड लाइट energy के फॉर्म में हमें मिलता है। थोड़ा आगे बढ़ते हैं, एक और एग्जांपल लेते हैं जो आपके टेक्स्ट बुक में दिया है, एक सिंपल पेंडुलम वाला। तो बच्चों एक, अ, रिजिड सपोर्ट, मतलब ऊपर किसी चीज से ठोक करके मैंने एक पेंडुलम को लटका दिया है, ये बॉब बोलते हैं इसको, और ये पॉइंट ए पे है। मैं क्या करता हूं, इसको ऐसे पीछे खींचता हूं, इस तरीके से खींच करके ए से बी पोजीशन तक लाता हूं। When the bob is pulled aside, to point B and release it start swinging. अब यहां से अगर मैं इसको छोड़ दूंगा, रिलीज कर दूंगा ऐसे खींच करके, तो आपको पता है क्या होने वाला है। अगर मैं ऐसे खींच करके इसको छोड़ देता हूं तो अब की बार ये ऐसे घूमना स्टार्ट कर देगा, ऐसे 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 करना स्टार्ट कर देगा। तो ये बी से शायद सी तक जाएगा। जब ये सी पे आया तो ये रुक जाएगा और इस पोजीशन में है। लेक्चर नंबर टू मैंने आपको बताया था, किसी भी ऑब्जेक्ट की उसके स्पेसिफिक पोजीशन या स्टेट के कारण जो energy होती है उसको क्या कहते हैं, potential energy. तो यहां पे इसके पास क्या है, potential energy है। यहां पे भी जब उसको ऐसे पकड़ के रखा था पीछे तो भी इसके पास क्या था, potential energy था। तो पॉइंट बी और पॉइंट सी पे इस बॉब के पास क्या है, potential energy. अब ये बॉब नीचे की तरफ भी आएगा, फिर से ए पोजीशन पे आएगा। अब ये potential energy कन्वर्ट हो गया kinetic energy में। फिर से ये बॉब सी पे जाएगा, राइट, यहां से सी से ए, ए से बी, ऐसे करते रहेगा ना। अब यहां पे भी इसके पास खाली potential energy है। तो क्या तुम देख पा रहे हो, बी और सी पे खाली इसके पास potential energy है और ए के पास उसके पास kinetic energy है। तो इससे मुझे एक चीज समझ आता है, क्या समझ आता है, ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा एकदम। सबसे पहला पॉइंट मुझे समझ में आता है, here potential energy is get converted into kinetic energy and kinetic to potential. देखो ना, पोटेंशियल का काइनेटिक हो गया, काइनेटिक का पोटेंशियल हुआ, पोटेंशियल का काइनेटिक हुआ, काइनेटिक का पोटेंशियल हुआ, मतलब काइनेटिक पोटेंशियल काइनेटिक पोटेंशियल चल रहा है। हाँ, तो मैं क्या कहता हूं, no new energy is created, नया energy तो बना ही नहीं, टोटल energy रिमेन्स कांस्टेंट, सारा energy कांस्टेंट ही रह गया। तो इससे एक चीज प्रूव होता है। चलो एक और एग्जांपल लेते हैं बच्चों। मेरे पास एक कुआं है, इस कुएं से मैं पानी निकाल रहा हूं। मैं क्या कर रहा हूं, इस कुएं से मैं पानी निकाल रहा हूं। तो अब कुएं में से पानी निकालने के लिए मैं क्या करूंगा, pulling the bucket of water from the well, उसको ऐसे पुल करूंगा, मैं खींचूंगा। तो इनिशियली energy जो मेरा था वो कौन सा energy था, ऑफकोर्स मस्कुलर energy लग रहा है उसको खींचने के लिए, लेकिन बाद में वो किसमें कन्वर्ट हो जा रहा है, जब ये कुएं का पानी आके यहां पर रुक जा रहा है, इस पोजीशन में रुक रहा है, तो potential energy, energy कंजर्व्ड हो गया, एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में ट्रांसफर हुआ। चलो एक और एग्जांपल लेते हैं बच्चों। मेरे पास एक बल्ब है, उसको मैंने एक बैटरी से कनेक्ट किया। अब इस बैटरी के अंदर जो energy होता है, यूजिंग अ बैटरी मैं इसको जलाऊंगा, तो बैटरी के अंदर जो energy होता है वो होता है केमिकल energy. बैटरी के अंदर जो energy होता है वो कौन सी energy होती है बच्चों, दैट इज केमिकल energy. अब ये जो केमिकल energy है, this chemical energy is initially inside the battery, ठीक है, केमिकल energy है, ये कन्वर्ट हो जाएगा इलेक्ट्रिकल energy में और ये बल्ब ग्लो करेगा, ठीक है, ये क्या हो जाएगा, it will get converted into electrical energy. तो क्या मैं कह रहा हूं, एक फॉर्म से energy दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट हुआ, राइट। लेट मी चेक कि रिकॉर्ड हो पा रहा है नहीं हो पा रहा है, जैसे एक बार देख लेता हूँ, इट्स रिकॉर्डिंग, ओके। सो यहां तक क्लियर है। मूविंग फर्दर बच्चों, मैं अपने फोन का, मेरा ये फोन है, प्यारा फोन है मेरा, गरीब आदमी का फोन, इस फोन को मैं क्या कर रहा हूँ, चार्ज कर रहा हूँ। तो बैटरी धीरे धीरे चार्ज हो रहा है। तो चार्ज करने के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, चार्जिंग बैटरी में मैं क्या कर रहा हूँ, उसको सॉकेट से लगाया, चार्जर से लगाया, तो इलेक्ट्रिकल energy मेरे पास इनिशियली था, ये कन्वर्ट किसमें हो रहा है? It is getting converted into chemical energy. अभी अभी देखा था हमने कि बैटरी में केमिकल energy होता है, तो फिर से यहाँ पे कन्वर्जन हो रहा है, एक फॉर्म से energy दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट हो रहा है। इन सबसे मैं क्या कहता हूं, thus it proves that law of conservation of energy. तो ये सारे एग्जांपल से मैंने प्रूव किया law of conservation of energy. ये सारे एग्जांपल्स में से काफी एग्जांपल आपके टेक्स्ट बुक में भी है, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये पॉइंट तो समझ में आ गया होगा। कुछ क्वेश्चन आपको पता है कि हम कुछ क्वेश्चन जरूर पूछते हैं और आपको कमेंट्स में इसके जवाब देने हैं। इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलना। During charging of the battery dash energy is converted into dash energy. Battery को जब चार्ज कर रहे होते हैं तो कौन सा energy किस energy में कन्वर्ट होता है। आप देखो ये पहला क्वेश्चन है, तो आप वन इसका जो भी आंसर है ए बी सी डी वो भी लिख के कमेंट कर सकते हो, जरूरी नहीं पूरा टाइप करो। दूसरा question, when some unstable atoms break up and release tremendous amount of dash energy. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको इसका भी आंसर सेकंड डॉट जो भी है उसको करना है, ठीक है। Pulling from bucket from well dash energy is converted into potential energy. ये सिखाया तुम्हें, तो तुम्हें three dot A B C D जो भी आंसर है इसका वो तुम्हें करना है, ठीक है। Pulling bucket from well dash energy, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं ध्यान से देखूं तो यहाँ पे ऑप्शन है ही नहीं, जिस energy होना चाहिए वो ऑप्शन नहीं है, तो हम इस ऑप्शन को ऐड कर देते हैं, ठीक है। आप कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है, आपको सही जवाब पता है डाल देना फिर, ठीक है। In discharging of a battery, अगर एक बैटरी को बैटरी डिस्चार्ज हो रहा है, dash energy is converted into dash energy. Battery जब डिस्चार्ज हो रहा है तो कौन सा energy किस energy में कन्वर्ट हो रहा है जब बैटरी डिस्चार्ज हो रहा है। Is it done? चलिए ग्रेट, तो ये सबका आंसर आप डाल दो। ये भी एक क्वेश्चन है, the energy stored in a dry cell is in the form of dash energy. तो ये सब आपके प्रैक्टिस के लिए नीचे कमेंट में आप जरूर आंसर बताना। यहाँ पे हमारा law of conservation of energy वाला पार्ट क्लियर होता है। अब हमें देखना है फ्री फॉल। अब हमें क्या देखना है? फ्री फॉल देखना है। फ्री फॉल मतलब क्या होता है, एक एग्जांपल लेते हैं। एक बच्चा है बिल्डिंग पे खड़ा है, उसने एक बॉल को फेंक दिया, बॉल नीचे गिर रहा है, बॉल गिर रहा है, फॉल हो रहा है। लेकिन क्या ये बॉल फ्री फॉल हो रहा है? चलो इसको ऐसे समझते हैं कि जब ये बॉल गिर रहा था, जब ये बॉल गिर रहा था तो इस बॉल पे कितने फोर्सेस थे? Force acting on the ball. सबसे पहला इस बॉल पे ग्रेविटेशनल फोर्स था जो उसको नीचे खींच रहा था, ऑफ कोर्स ग्रेविटेशनल फोर्स था। अच्छा, क्या इसको एयर भी इसको रोकने की कोशिश कर रहा होगा? Air as a resistance act कर रहा होगा इसको ऊपर की तरफ, या फिर साइड से हवा भी होगा? तो ये फ्री फॉल नहीं है। मान लो कि अचानक से हमारा एक बच्चा आता है जो रॉकेट को लेके उड़ते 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 उसके हाथ में एक बॉल था और उसने बॉल को ऐसे छोड़ दिया, मतलब बॉल को ऐसे पकड़ा तो उसके हाथ से छूट के गिर गया, बॉल उसके हाथ से छूट के गिर गया। भाई बाहर में, अर्थ के बाहर तो भाई वैक्यूम होता है पूरा, हवा तो होती नहीं है, राइट। तो यहाँ पे कौन से कौन से फोर्स एक्ट कर रहे हैं? Force acting on the ball, एक ही फोर्स एक्ट कर रहा है क्योंकि गलती से छूट के गिर गया, इनिशियल वेलोसिटी भी जीरो था, गलती से गिरा ना, ग्रेविटेशनल फोर्स ही खाली एक्ट कर रहा है। तो मैं क्या कहता हूं, मैं कहता हूं कि when the ball for the when the body falls, ball बोल रहा हूं ठीक है, when the body falls to towards the earth, जब बॉडी अर्थ की तरफ गिरती है under the influence of earth gravity, खाली अर्थ की ग्रेविटी के कारण गिर रहा है अलोन, और कोई भी फोर्स नहीं है। Its motion is called as free fall. तो इसको क्या कहते हैं हम? फ्री फॉल कहते हैं। When a body falls solely under influence of gravity, खाली ग्रेविटेशनल फोर्स के अंडर में गिर रहा है, तो उसको हम क्या कहते हैं? फ्री फॉल कहते हैं। देखो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे याद रखना, क्योंकि आगे बहुत ज्यादा जरूरी है। जब फ्री फॉल होता है तो इनिशियल वेलोसिटी जीरो होता है, और ये जब ऊपर से नीचे गिर रहा है तो इसका इनिशियल वेलोसिटी ऐसे तो जीरो था, लेकिन यहाँ पे कुछ तो चेंज हुआ फाइनल वेलोसिटी में, तो चेंज इन वेलोसिटी हुआ, मतलब कि मैं कहूंगा कि एक्सेलरेशन हुआ। यहाँ पे एक्सेलरेशन क्यों हो रहा है? ग्रेविटी के कारण हो रहा है। तो फ्री फॉल जब भी होगा तो u को जीरो लेते हैं और a को क्या लेते हैं? g लेते हैं। दो इंपॉर्टेंट बात आगे आपको ये मैं समझाने वाला हूं, ठीक है, ये याद रखना, इसको यूज करने वाले हैं। तुम्हारे टेक्स्ट बुक में एक प्यारा सा एक्सपेरिमेंट है जिसमें हम law of conservation of energy भी प्रूव करेंगे और फ्री फॉल भी देखेंगे, तो इसको देखते हैं। In a freely falling body total energy remains constant at each point. हमें ये प्रूव करना है कि एक मान लो ये बॉल है जिसका मास m है, क्या कह रहा हूं मैं, consider a body of mass m at height h, और जमीन पे से ये h इतनी हाइट पे है। ये एक बॉडी है जिसका मास m है और ये रुका हुआ है, तो इसका इनिशियल वेलोसिटी जीरो है क्योंकि फ्री फॉल होने वाला है, और ये h height पे है, ठीक है। अब देखो क्या कह रहे हैं हम कि भाई ऐसे कंडीशन में इस ए पॉइंट पे हम क्या करेंगे, ए पॉइंट पे इसका टोटल energy निकालते हैं। तो चलो पहले बात करते हैं at point A kinetic energy क्या होगा। kinetic energy का फॉर्मूला है half m v square, v मतलब वेलोसिटी होता है, क्योंकि यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी है तो मैंने यू लिखा है, हाफ एम यू का क्यों लिया है मैंने, क्योंकि यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी का स्क्वायर है, वेलोसिटी से मतलब है ना इनिशियल फाइनल से क्या लेना देना, तो यहाँ पे इनिशियल है, लेकिन यू क्या है, जीरो है, तो इस इक्वेशन में जब मैं जीरो डालूंगा तो सब कुछ जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो kinetic energy तो जीरो निकला। देखो ये ये बॉडी यहाँ पे रुका हुआ है, इस बॉडी का मास कितना एम है, ये हाइट एच पे रुका हुआ है, तो potential energy क्या होगा इसका, एम जी एच, और यहाँ पे ग्रेविटी इसको नीचे खींचने की कोशिश भी कर रहा होगा ना, जी जी, ठीक है, M G H potential energy का जो फॉर्मूला है एज इट इज. चलो टोटल energy कैसे निकालते हैं, kinetic plus potential, kinetic plus potential, तो वैल्यू क्या आएगा, zero plus M G H. Kinetic energy का फॉर्मूला क्या था, यहाँ पे वैल्यू क्या था, जीरो था, और potential energy का वैल्यू क्या आया था, एम जी एच, दोनों को डाल दिया, तो टोटल energy कितना निकला मेरा, एम जी एच। तो पॉइंट ए पे जो मेरा energy है टोटल वो है एम जी एच, गुड। तो इक्वेशन नंबर वन है ये मेरा। अब मैं क्या करता हूं, इस बॉल को गिरने देता हूं, तो ये बॉल गिर रहा है, पॉइंट बी तक पहुंचा मेरा बॉल, फिर से देखना, बॉल गिर रहा है गिर रहा है गिर रहा है गिर रहा है, पॉइंट बी तक पहुंचा। अब पॉइंट बी पे कैलकुलेट करते हैं, जब ये ए से बी तक आया तो now the ball falls from point A to B through a distance x. तो ए से बी आने में इसने जितना डिस्टेंस कवर किया, इतना डिस्टेंस कवर किया ना, उसको मैं कहता हूं एक्स। क्या कहता हूं मैं कि भाई इसने एक्स इतना डिस्टेंस कवर किया है, सिंपल है, एक्स इतना डिस्टेंस इसने कवर किया है और इसकी हाइट एच थी। तो अब मेरे को फिर से कैलकुलेट करना है, ठीक है। और यहाँ पे जो इसकी फाइनल वेलोसिटी है, यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी जीरो, तो आप तो कुछ स्पीड में है ना, यहाँ से गिर रहा है नीचे, तो इस पॉइंट पे तो कुछ स्पीड में होगा, ये गिर रहा है गिर रहा है, लेकिन हमने इस पॉइंट पे एक मेजरमेंट लेना है, तो यहाँ पे इसका कुछ तो वेलोसिटी होगा, final velocity V B at point B, velocity at point B. चलो लिखते हैं, कॉन्सेप्ट बोर्ड। पहले हमें निकालना है at point B kinetic energy. तो अभी kinetic energy में हमारे पास u का वैल्यू तो है जीरो, लेकिन v का वैल्यू है क्या हमारे पास? फाइनल वेलोसिटी का वैल्यू नहीं है। तो हम क्या करेंगे, according to third equation of motion use करेंगे। थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन क्या था याद करो, v square is equal to u square plus two a s. यही इक्वेशन हम क्यों यूज कर रहे हैं, क्योंकि हमारे पास u का वैल्यू है, हमारे पास a का वैल्यू है, हमारे पास s डिस्प्लेसमेंट है, ठीक है। तो यही इक्वेशन हमें यूज करना पड़ेगा। चलो ठीक है, करते हैं भाई। V का वैल्यू हमें नहीं पता तो v as it is, u तो जीरो है ये हमें पता है, मैंने आपको कहा था जब भी फ्री फॉल होगा तो u जीरो होता है, और a is g, acceleration क्यों हो रहा है, ग्रेविटी के कारण हो रहा है, falling only under influence of gravity, तो एक्सेलरेशन ग्रेविटी के कारण हो रहा है। और इसने डिस्प्लेसमेंट कितना किया है, a से b पे x इतना डिस्टेंस इसने कवर किया है, s मतलब होता है डिस्टेंस, तो इसका डिस्टेंस कितना हुआ है, x इतना डिस्टेंस कवर किया है इसने। चलो इस इक्वेशन में वैल्यूज डालते हैं, तो v square is equal to u square plus two s, तो हमें क्या मिलेगा, ये v का हम लोग पॉइंट बी पे निकाल रहे हैं तो v भी लिख दिया हमने, पॉइंट बी पे है इसलिए, स्क्वायर u का वैल्यू जीरो तो जीरो का स्क्वायर, टू ए के जगह g डाल दिया और s के जगह पे हमने x डाल दिया, डिस्टेंस जो भी हमने कवर किया है वो x है। इसका आंसर आएगा V B square is equal to two g x, याद रखेंगे। अब हम बात करते हैं kinetic energy का formula half m v square, लेकिन एट पॉइंट बी की बात कर रहे हैं हम, तो यहाँ पे बी वी हो जाएगा और वी बी का स्क्वायर है टू जी एक्स, तो मैं डाल सकता हूं हाफ एम, ये v के जगह मैंने डाला टू जी एक्स, ठीक है, टू जी एक्स, लेकिन इसका क्या है, स्क्वायर है, ठीक है, तो स्क्वायर वाला वैल्यू है टू जी एक्स, तो यहाँ पे डाल दिया। क्या क्यों डाला मैंने, V V square is equal to two g x मैंने निकाला था, ये मैंने ब्रैकेट में लिखा है, यहां से मैंने ये वैल्यू पुट किया है, ठीक है। चलो kinetic energy क्या निकलेगा फिर देखो यहाँ पे, यहाँ पे देखो सिंपल सा मैथ्स करना है तुम्हें, सिंपल सा मैथ्स करना है, हाफ कैंसिल टू कैंसिल, ठीक है, तो ये क्या बचा m g x, clear, m g x, ये वाला वैल्यू यहाँ पे लिखा है कि ये वाला हमने यहाँ पे सब्स्टिट्यूट किया, ठीक है, यहाँ पे डाला ये वाला वैल्यू, क्लियर है? नहीं समझे तो एक बार फिर से देख लेना, समझ में आ जाएगा सब, बहुत आसान है। तो यहाँ पे हमने kinetic energy निकाल लिया, potential energy निकालते हैं, बहुत सिंपल है। potential energy कैसे निकालेंगे, at point B, B point पे इसकी हाइट कितनी है बच्चों, हाइट की बात हो रही है, देखो हाइट नीचे से नापते हैं हमेशा, हाइट हमेशा किधर से नापते हैं, नीचे से नापते हैं। तो देखो ये पूरा डिस्टेंस h है और ये x है, तो हाइट क्या हो जाएगी, ये h में से अगर मैं x निकाल देता हूं, यहां तक हाइट है ना, हाइट कहां तक है, यहां तक है, देखो यहां तक हाइट है, तो ये पूरा h है, इसमें से ये डिस्टेंस निकाल दो तो h माइनस एक्स, ये तुम्हारा हाइट निकलेगा, जो कि यहां पे लिखा है हमने, समझे ना, यहां इतना है लेकिन अब यहां ही तक हाइट है, तो ये पूरा h में से x काट दो, क्लियर हो गया हाइट कैसे निकाला। ये पॉइंट बहुत लोगों को नहीं समझ में आता है, इसलिए मैं थोड़ा सा ज्यादा एम्फेसाइज किया इसको। अब देखिएगा यहाँ पे यहां से यहां तक हाइट है जो कि h माइनस एक्स है, हमने कैलकुलेट कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, potential energy is equal to M G H, H मतलब क्या था, हाइट, तो हाइट यहाँ पे क्या है, h माइनस एक्स है, h की जगह हमने h माइनस एक्स डाला, ये क्या निकला, ये हमारा potential energy निकल गया। अब मैं क्या कहता हूँ, total energy equal to kinetic energy plus potential energy, तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ kinetic energy M G X था, potential energy क्या है, M G H minus X, उसको मैंने डाल दिया। देखो ना एम जी एच, ये ब्रैकेट को खोलना पड़ेगा, तो ब्रैकेट को जब मैं यहाँ से मल्टीप्लाई करूंगा तो एम जी एक्स ऐसे रह जाएगा, M G multiply by H, M G H, M G multiply by X, तो यहाँ पे बीच में माइनस का सिंबल है तो M G X, M G X, M G X cancel, क्योंकि यहाँ पे ये पॉजिटिव है, देखो ये वाला पॉजिटिव है और ये वाला निगेटिव है, ये कैंसिल हो जाएगा। तो कैंसिल करने के बाद बचेगा क्या, total energy M G H ही बचेगा। देखो ना ये वाला कैंसिल हो जाएगा, देखिए ये वाला कैंसिल हो जाएगा, पॉजिटिव है और ये निगेटिव है तो ये कैंसिल हो जाएगा। Is it clear, is it clear? चलो बहुत आसान है ये। तो ये मेरा सेकंड इक्वेशन है। तो पॉइंट ए पे भी एम जी एच energy था, पॉइंट बी पे भी एम जी एच energy था, मतलब लगता है energy सेम ही रह रहा है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब बॉल और नीचे गिरा, डूम, जमीन पे, फिर से वही काम करना है at point C according to, क्योंकि हमें यहाँ पे भी फाइनल वेलोसिटी निकालनी होगी तो हम third equation of motion use करेंगे, V V square is equal to U square plus two A A, जैसा हमने पहले किया था। अब की बार यू जीरो है, ए जी ही है, और हाइट जो है अब की बार वो एच है। डिस्प्लेसमेंट क्या है, यहां से एकदम यहां तक आ गया है, डिस्प्लेसमेंट यहां से एकदम यहां तक आ गया तो एच है। ठीक है, यहाँ पे एक्स था, यहाँ पे एच है, क्योंकि यहां तक आ चुका है ना, अभी हम यहाँ पे एकदम ओके, तो डाल देते हैं वैल्यू, डाल देते हैं सब्स्टिट्यूटिंग द वैल्यू, यू के जगह जीरो डालोगे, यहाँ पे टू जी एच डालोगे तो वैल्यू मिलेगा V V square is equal to two G H. बस बेसिकली वैल्यू सब्स्टिट्यूट करना है। आगे बढ़ते हैं, kinetic energy is equal to half M V square, half M V square का आपने वैल्यू डाला, ठीक है। यहाँ पे वी स्क्वायर के जगह पे आप क्या डालोगे, टू जी एच, तो डाल दिया वी स्क्वायर के जगह पे half M two G H. यहाँ पे भी ये टू कैंसिल होगा, ये टू कैंसिल होगा, तो क्या बचेगा, टू जी एच बचेगा खाली। वी वी स्क्वायर क्या बचा आपका, टू जी एच बचा, जो कि आप यहाँ पे डाल दिए। ठीक है, तो यहाँ पे देखो ना कैसे, एक बार फिर से दिखा देता हूँ, देखो एक सेकंड, ये पेन बार बार लेना पड़ रहा है। देखो यहाँ पे हमको ये वाला वैल्यू टू जी एच कहाँ पे डालना है, वी के जगह डालना है, तो चलो डाल दिया। kinetic energy को half as it is, M as it is, V के जगह डाला टू जी एच। देखो ये टू कैंसिल, ये टू कैंसिल, ठीक है। तो यहाँ पे मैं वही बता रहा हूँ कि यहाँ पे ये वाला वैल्यू डाला है वी वी स्क्वायर के जगह, ठीक है। तो आप देखो क्या बचा मेरे पास, एम जी एच, यही वैल्यू बचा ना। क्लियर हो गया, सिंपल है। चलिए आगे बढ़ते, आगे बढ़ते हैं। अब मुझे क्या निकालना है, kinetic energy निकाल लिया, potential energy on the ground height zero होगा, ऑफकोर्स जब ग्राउंड की बात कर रहे हैं तो हाइट जीरो होने वाला है। तो potential energy क्या हो जाएगा, एम जी एच, एच की जगह जीरो डालोगे तो सब जीरो हो जाएगा, क्योंकि जीरो से मल्टीप्लाई करोगे एम जी को तो सारा ही जीरो हो जाएगा भाई। तो टोटल energy क्या आएगा, kinetic plus potential. Kinetic energy कितना था तुम्हारा, kinetic energy था M G H, potential energy zero है, तो इसका आंसर क्या आएगा, टोटल energy एम जी एच। तो पॉइंट सी पे भी energy एम जी एच ही आया। तो इससे मैं कहता हूं कि जब ऊपर से नीचे गिर रहा था तो kinetic energy बढ़ता चला गया। पहले kinetic energy जीरो था, लेकिन धीरे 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 kinetic energy बढ़ता चला गया। ए से बी, बी से सी kinetic energy बढ़ता चला गया, और ए से बी, बी से सी potential energy घटता चला गया। ये मैं कह रहा हूं potential energy decreases as the ball move from A to B to C.
तो काइनेटिक बढ़ते बढ़ते पोटेंशियल घटता चला गया, काइनेटिक बढ़ता गया, पोटेंशियल घटता गया। तो क्या मैं कह सकता हूँ एक फॉर्म ऑफ energy दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट हो गया? पोटेंशियल घटा तभी तो काइनेटिक बढ़ा, मतलब potential got converted into kinetic, कह सकता हूं मैं। ध्यान से सुनना मेरी बात। तो इससे मैं एक बात कहता हूं कि भैया हालांकि energy बदला है, ठीक है, पोटेंशियल का काइनेटिक हुआ है, लेकिन टोटल energy जब मैं निकाल रहा हूं ए बी सी किसी भी पॉइंट पे, तो हमेशा एम जी एच आ रहा है, टोटल energy रिमेन्स कांस्टेंट। तो फ्री फॉल में टोटल energy हमेशा कांस्टेंट रहता है। कुछ क्वेश्चंस है, देख लो, आपको नीचे कमेंट करना है। When the object falls down the total energy at any point is, सोच लो, constant, infinity, unity, zero. When the body is falling down, kinetic energy dash and potential energy dash, ये भी आपको बताना है। काइनेटिक जब नीचे गिरा था तो kinetic energy dash, potential energy dash, increases, decreases, decreases, increases, जो भी है बताना। The kinetic energy at the ground is, kinetic energy ground पे क्या होगा ये भी आपको आंसर करके देना है। The potential energy at height h minus x is given by, ये भी तुम्हें बताना है, एच माइनस एक्स अगर हाइट है तो potential energy क्या दोगे, फॉर्मूला में डाल देना, मिल जाएगा तुमको, मैंने सिखाया अभी अभी तुम्हें, ठीक है। When the object is at the rest kinetic energy, object अगर रेस्ट पे है तो kinetic energy क्या होगा, बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये। तो यहां तक हमारा फ्री फॉल वाला कॉन्सेप्ट भी खत्म हो गया, ठीक है। एक बार फिर से चेक कर लेते हैं कि रिकॉर्डिंग रिकॉर्डिंग हो रहा है कि नहीं, गरीब आदमी आप यार, ठीक है। अब बात करते हैं भाई, अब फाइनली बात कर लेते हैं, अब फाइनली बात करते हैं हमारा अगला कॉन्सेप्ट का, that is power. Power power. तो देखो दो फोटोज है, इन दोनों फोटोज में तुम्हें क्या अंतर लग रहा है? ये बंदा एक किसी चीज को खींचने की कोशिश कर रहा है कि ये बंदा खींचने की कोशिश कर रहा है। तो man A lift a load to the roof of in one minute, तो यही इतना ही सेम वजन है दोनों का। ये बंदा एक मिनट लगा रहा है और ये बंदा कितने मिनट में, दो मिनट में कर रहा है। तो क्या बोला, ये टाइम कितना लगा रहा है इसी वजन को खींचने में, एक मिनट, और ये बंदा इसको दो मिनट लगा रहा है, दो मिनट लगा रहा है। तो इन दोनों को देख के हम बोलेंगे कि भैया ये जल्दी कर रहा है, ये धीरे धीरे कर रहा है, ये जल्दी कर रहा है, धीरे धीरे कर रहा है, क्योंकि सेम ही काम है, एक कम टाइम में कर रहा है, एक ज्यादा टाइम में कर रहा है। काम कम टाइम ज्यादा टाइम, काम कम टाइम ज्यादा टाइम, काम कम टाइम ज्यादा टाइम, मतलब फास्टर और स्लोअर का फर्क है। तो मैं क्या कहता हूं कि work done in is same, work done तो सेम है in both the cases, but the rate of doing work is different. काम तो वही कर रहे हैं, लेके ऊपर आ रहा है, लेकिन कितना जल्दी कर रहा है उसमें फर्क है, टाइम में फर्क है दोनों। तो ऐसे मैं पावर को डिफाइन करता हूं कि पावर क्या होता है। The rate of doing work is called as power, क्योंकि इसके पास थोड़ा ज्यादा पावर होगा इसलिए जल्दी कर लिया, इसके पास कम पावर होगा इसलिए धीरे धीरे किया। तो पावर मतलब क्या होता है, कितनी जल्दी कौन सा काम तुम कर सकते हो, रेट ऑफ डूइंग work, कितने जल्दी तुम कौन सा काम कर सकते हो। तो पावर का फॉर्मूला क्या होगा, power is rate of doing work, तो power is equal to work done upon time, कितना काम कितने टाइम, कितना काम कितने टाइम में, power is equal to work done upon time.
तो पावर क्या है, एक स्केलर क्वांटिटी है, क्योंकि work डन और टाइम दोनों ही स्केलर क्वांटिटी है इसलिए, ठीक है। यूनिट्स क्या होता है, देखो एसआई यूनिट्स की बात करोगे तो एसआई यूनिट हमेशा पावर का क्या होगा, जब यहाँ और यहाँ पे सीजीएस क्या होगा देखना, work डन जूल और टाइम इज सेकेंड, यहाँ पे work डन सीजीएस में अर्ज होगा और टाइम सेकेंड में आएगा, तो joule upon second, erg upon second. तो यहाँ पे इसका जो यूनिट हो जाता है ये वैट हो जाता है, क्या हो जाता है, वैट। वैट एक यूनिट है, तो पावर का यूनिट हम क्या लेंगे, वैट अलग से। ये हालांकि ऐसे हम निकालते हैं जूल अपॉन सेकेंड, लेकिन हम लेंगे क्या, हम वैट लेंगे। पावर का यूनिट क्या लेंगे, वैट। अब एक सवाल उठ सकता है कि एक वैट मतलब कितना, तो मान लो कि मैंने यहाँ पे एक एक डाल दिया, मैं तुमसे पूछता हूँ कि भैया यहाँ पे एक डाल दिया तो एक वैट मतलब कितना, यहाँ पे भी एक डाल दो, यहाँ पे भी एक डाल दो, तभी तो ये आएगा ना, वन डिवाइड बाय वन, वन आएगा, राइट, तभी तो वन आएगा, नहीं तो कैसे आएगा वन। तो देखो मैं क्या कहता हूं, ये वाला स्टेटमेंट पढ़ना, वन वैट, एक वैट मतलब कितना पावर, तो वन वैट पावर डेवलप्ड और used in one watt when one joule of work is done in one second. Simple सी बात है, जब एक joule work, when one joule work is done in one second we say one watt power. यहां पे ध्यान ज्यादा मत दो, यहां पे देखो एक जूल काम जब एक सेकंड में हो रहा है तो मैं कहता हूं एक वैट पावर है। आसान था। हायर यूनिट्स ऑफ पावर की बात करते हैं, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है लेकिन आराम आराम से समझते हैं। हायर मतलब बड़ा, हम किलो वैट लेंगे। अच्छा किलो का मतलब तुम्हें पता है हजार होता है, तो एक किलो वैट मतलब एक हजार वैट, जैसे एक किलोग्राम मतलब एक हजार ग्राम, वैसे ही एक किलो वैट मतलब एक हजार वैट। आगे बढ़ते हैं, power is equal to work done upon time, हमें पता है, हम ले लेंगे यहां पे work डन, हम ले लेते हैं वन थाउजेंड जूल, यहाँ पे work done is joule and time is second, तो one thousand joule upon one second ले लिया हमने। नाउ एक हजार मतलब हमें पता है क्या होता है, एक हजार वैट है यहाँ पे सिंपली, ये एक गया ना, तो जूल अपॉन सेकेंड क्या होता है, वैट होता है, तो यूनिट यहाँ पे वैट आ गया, तो एक हजार वैट आया। लेकिन एक हजार वैट को हम क्या कहते हैं, एक हजार वैट को हम क्या कहते हैं, एक हजार वैट को देखो, एक हजार वैट को हम वन किलो वैट कहते हैं, तो मैं लिख सकता हूं वन किलो वैट। आराम आराम से समझना, सब समझ आ जाएगा, एकदम सही समझाया। अब आगे बढ़ते हैं, तो एक किलो वैट मैं किसको बोलूंगा, जब one thousand joule of work done, वहां पे वन जूल था, यहां पे कितना होगा one thousand joule of work done in one second. अगर एक हजार जूल इतना काम, इतना ज्यादा energy यूज करके उतना ज्यादा काम अगर तुम कर रहे हो एक सेकंड के अंदर, तो तुम कहोगे it's one kilo watt power. एकदम आसान है। आगे बढ़ते हैं, हायर यूनिट्स ऑफ पावर की बात कर रहे हैं। Power is equal to work done upon time. भैया जब मैं काम कर रहा हूं, जब मैं इसको ऐसे घसका रहा हूं, तो मेरा क्या हो रहा है, energy यूज हो रहा है, ठीक है, मेरा क्या हो रहा है, देखो यहाँ पे जब मैं इसको ऐसे घसका रहा हूं तो मेरा energy यूज हो रहा है। तो work done can be interchange by power, energy use. जितना energy यूज करोगे उतना ही तो काम कर पाओगे। गिव मी अ सेकंड, ठीक है।
मैं क्या कह रहा हूं, work done can be change by energy used. तुमने जितना energy कंज्यूम किया इसको धक्का देने में उतना ही काम होगा, ज्यादा थोड़ी होगा। अब मैं इतना energy लगा रहा हूं जिससे ये बॉटल उठाया जा सकता है, तो उतना energy लगा के टेबल थोड़ी उठा लूंगा मैं, समझ रहे हो? तो work done is equal to energy use या energy कंज्यूम। भैया इस टाइम को उधर लेके जाओ, पावर मल्टीप्लाई बाय टाइम हो जाएगा और ये energy यूज रहेगा। तो energy यूज का फॉर्मूला क्या होता है? Power into time. Energy consumed, energy use का फॉर्मूला क्या होगा? पावर इंटू टाइम। सिंपल है, वेरी गुड। तो मैं कहता हूं energy यूज, पावर को मैं कैसे लेता हूं? बड़ा, किलो वैट। टाइम को मैं बड़ा कैसे लूंगा? आर, घंटे में लूंगा, तो किलो वैट आर। ये किलो वैट आर जो है ये क्या है? एक यूनिट होता है। तो तुम्हारे घर में बोलते हैं ना कि हमारा जो फ्रिज है चार यूनिट उठता है, एसी में तीन यूनिट उठ रहा है, तो इसका मतलब क्या है भैया? किलो वैट, एक कितना किलो वैट आर ले रहा है वो, ये कमर्शियल यूनिट है। इसके बारे में थोड़ा सा और समझते हैं कि एक यूनिट कितना होता है या फिर वन किलो वैट आर कितना होता है, इसको समझने वाले हैं हम, ठीक है। तो ध्यान से देखना, ये कमर्शियल यूनिट है किलो वैट आर. थोड़ा रिलेशन समझेंगे तो हमें समझ में आ जाएगा। Work done is equal to power into time, ये हमें पता है कितना पावर तुम कितने टाइम में यूज कर रहे हो, ठीक है। जैसे power is equal to work upon time, तो work का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? पावर इंटू टाइम। कैसे आया फिर से बता देता हूँ एक बार, एक बार यहाँ पे बता देता हूँ। अभी अभी हमने पावर का फॉर्मूला निकाला था डब्ल्यू अपॉन टी, तो यहाँ से अगर work डन निकालने जाओगे तो क्या हो जाएगा? पावर मल्टीप्लाई बाय टाइम, ये नीचे डिवाइड में उधर मल्टीप्लाई में चला जाएगा। सिंपल है। हर एक चीज को मैं तुम्हें भाई की जैसे बता रहा हूँ, ऐसा नहीं कि मैं सोच रहा हूँ कि तुम्हें सब आना चाहिए। हर एक चीज को स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ। अगर तुम दो तीन बार देखोगे लेक्चर तुम्हें समझ में आ जाएगा, एक बार में भी समझ में आ जाएगा, बाकी तुम्हारे अंडरस्टैंडिंग पे, ग्रास्पिंग पावर पे। चलो आगे बढ़ते हैं, एसआई यूनिट की बात करते हैं। एसआई यूनिट में और कमर्शियल यूनिट दो चीजें हमें देखनी है। तो एसआई यूनिट क्या है? जूल इंटू सेकंड, पावर, ठीक है। work डन क्या होता है भैया? Work done joule into second, ठीक है। अभी यहाँ पे देखो जो कि हम लोग बाद में लेते हैं, one kilo watt is equal to one thousand watt. एक घंटा मतलब होता है सिक्सटी, एक घंटे में होता है सिक्सटी मिनट और हर मिनट में होता है सिक्सटी सेकंड, तो ये हो जाएगा थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकंड्स, ठीक है। ये जूल इंटू सेकंड को वैट कहते हैं बाद में। यहाँ पे देखो जूल डिवाइड बाय सेकंड को वैट कहते हैं, sorry joule divide by second को। तो यहाँ देखिए commercial unit kilo watt per hour, तो एक किलो वैट आर मतलब क्या होगा? एक किलो वैट मतलब एक हजार वैट, एक किलो वैट मतलब क्या होगा? एक हजार वैट। और यहां पे देखो ये हो जाएगा थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड्स, एक घंटा मतलब थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड, ठीक है। और यहां पे ये जूल नहीं होगा, ये तुम्हारा जूल नहीं होगा, वही मैं सोच रहा था, ये हो जाएगा तुम्हारा वैट, ठीक है, वैट सेकेंड, ठीक है, वैट सेकेंड हो जाएगा, क्योंकि ये पावर है ना, ये पावर है, पावर वैट में आएगा और टाइम सेकेंड में आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो commercial unit one kilo watt hour जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, तो एक किलो वैट मतलब कितना होता है? एक हजार वैट, और एक घंटे मतलब कितना होता है? थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड्स। इसको लो साथ में, तो ये थर्टी सिक्स और यहाँ के तीन जीरो और यहाँ के दो जीरो, टेन रेस टू फाइव, तीन प्लस दो पांच, तो ten raise to five watt per second. देखो ना वैट पर सेकेंड मतलब क्या होता है, यहाँ पे work डन का energy होगा, यहाँ पे देखिए आप watt per second, watt into second क्या होगा? जूल हो जाएगा।
राइट, जूल हो जाएगा ना, क्योंकि पावर का वैट, इसका सेकंड और इसका यूनिट जूल। ये देखो ये वैट और ये second, watt into second is equal to joule. तो अब देखो यूनिट चेंज क्यों हुआ, देखो यहाँ पे, यहाँ वैट इंटू सेकंड को हमने जूल लिखा, समझ में आया आपको? वैट इंटू सेकंड को हमने जूल लिखा। देखो एक kilo watt hour is equal to thirty six into ten raise to five joule. अगर मैं इस यहाँ पे डेसिमल पॉइंट यहाँ अगर बीच में लेकर के आता हूं, मैंने क्या किया, ये चीज हम बाद में सीखेंगे, यहां पे डेसिमल पॉइंट था उसको उठा के यहां लेके आ गए, तो थ्री पॉइंट सिक्स हो गया into ten raise to six joule. इसी को मैं कहता हूं एक kilo watt hour is equal to three point six into ten raise to six joule. इसी को मैं वन यूनिट भी कहता हूं, इसी को मैं क्या कहता हूं, वन यूनिट। तो एक यूनिट मतलब कितना पावर होता है, three point six into ten raise to six joule. यहां तक क्लियर है सभी को? यहां तक क्रिस्टल क्लियर होगा? एक सेकंड, ओके चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो अब एक और बात करते हैं कि इंडस्ट्रियल यूनिट क्या होता है, हायर यूनिट क्या होता है, हॉर्स पावर। तुमने सुना होगा ना ये इतना हॉर्स पावर का है, तो एक हॉर्स पावर मतलब क्या होता है, सेवन फोर्टी सिक्स वैट, याद रखना बस काम आएगा। Power is a dash, power is dash per unit time, बताना, power is equal to dash per unit time. Power developed is one watt if dash of work done in dash, ये भी बताना, ठीक है। One kilo watt hour is equal to dash joules, ये भी बताओ, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसका आंसर भी डाला हुआ है, ठीक है। अच्छा, dash is the commercial unit of power, commercial unit क्या है, हम लोग बहुत ज्यादा हायर इंडस्ट्रियल यूनिट की बात नहीं कर रहे, कमर्शियल यूनिट की बात कर रहे हैं, ठीक है, ये भी बताओ। एक हॉर्स पावर मतलब कितना होता है, कितना वैट होता है, ये भी बताना तुम्हें, सब बताया गया तुम्हें, सब सिखाया गया है। आई होप कि यहाँ तक सब क्लियर है। अब हम न्यूमेरिकल्स की बात करने वाले हैं। बच्चों देखो, बहुत मेहनत लगता है लेक्चर बनाने में, ये क्वेश्चंस डालने में, ठीक है, हर एक टॉपिक पे क्वेश्चन डालो ईमानदारी से बनाने में। मैं बस इतना चाहता हूँ कि तुम नीचे कमेंट करो और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, और इस चैनल पे पूरा नाइन्थ स्टैंडर्ड खत्म होने वाला है, कसम खाया मैंने, तो बस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। चलो आगे बढ़ते हैं, पावर न्यूमेरिकल्स की बात करते हैं। तो थोड़े बहुत न्यूमेरिकल्स मैं सॉल्व करता हूँ, थोड़े बहुत तुम कर लेना, तो हो जाएगा जल्दी से। तो स्वराली नाम की एक लड़की है जिसको 20 सेकंड लगता है कैरी करने के लिए एक बैग को, जिसका वजन है 20 केजी, ठीक है, और कितने ऊपर तक वो हाइट पे लेके जा रही है, हाइट पे लेके जा रही है 5 मीटर, तो हाइट पे एक पोजीशन पे लेके जाएगी, potential energy वाली बात हो रही है। फिर how much power has she used, वो कितना पावर यूज करेगी ये बताना है। गिवन दिया है, मास दिया है भाई 20 केजी, और उसके बाद हाइट दिया है 5 मीटर तक लेके जा रही है, और उसके बाद बताया टाइम उसको लग रहा है 20 सेकेंड। वेरी गुड, अच्छा है। एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का जो वैल्यू है अर्थ पे वो है g is equal to 9.8 metre per second square, ये आपको पता है। फाइंड करना है हमें कि भैया उसको कितना पावर लग रहा है, कितना पावर वो यूज कर रही है। पावर का फॉर्मूला होता है work डन अपॉन टाइम, यहाँ तक सब क्लियर है हमें। आगे बढ़ते हैं, सॉल्यूशन में जाते हैं। पावर का formula work done upon time, लेकिन यहाँ पे work done gets converted into potential energy, इसलिए एमजीएच लिखा है। यहाँ पे बोलने का मतलब क्या है, देखो फिर से दिखाता हूँ। यहाँ पे जो work डन होगा, यहाँ पे जो work डन होगा it will get converted into potential energy upon time.
ठीक है, potential energy अपॉन टाइम। तो भैया potential energy का वैल्यू क्या होता है, एमजीएच फॉर्मूला मतलब, और टाइम टी है, ठीक है। तो एम का वैल्यू कितना था 20, जी का वैल्यू 9.8 और हाइट कितना था यहाँ पे 5 था, और टाइम कितना लग रहा था 20, तो 20 into nine point eight five upon twenty, values डाला है बस सिंपली। तो देखो 20 20 कैंसिल हो जाएगा, तो बचा क्या 9.8 इंटू 5, 9.8 इंटू 5 बचा। तो पावर कितना लग गया, 9.8 को 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 49 आएगा और वैट आएगा क्योंकि पावर है। तो ये हमारा फाइनल आंसर है, एकदम सिंपल। बस यहाँ पे कॉन्सेप्ट ये था कि भैया जो work डन है that get converted into potential energy. Expression जो लेक्चर नंबर 2 में सिखाया था उससे आपको समझ में आ जाएगा कि work डन ही कन्वर्ट होता है काइनेटिक को पोटेंशियल में। चलो अब आगे बढ़ते हैं। सॉल्ड एग्जाम्पल नंबर 2 ये क्या था, ये भी एक शायद सॉल्ड एग्जाम्पल ही था। हाँ, सॉल्ड एग्जाम्पल एग्जाम्पल 1 था। अब ये देखते हैं सॉल्ड एग्जाम्पल नंबर 2 देख रहे हैं। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, और 25 वैट इलेक्ट्रिक बल्ब, एक बल्ब है जिसका पावर है 25 watt, is use for 10 hours. अब यहाँ पे देखो घंटा है, आवर्स है, मतलब बड़ा यूनिट है, किलो वाला टर्म में आ जाएगा। Every day how much electric does it consume each day. यहाँ पे दिन की बात हो रही है, घंटों की बात हो रही है, और यहाँ पे वैट है। तो भैया ये बड़ा यूनिट है, ये छोटा यूनिट है, watt is a small unit, kilo watt is a big unit. तो हम क्या करेंगे, पावर हमें दिया है 25 यूनिट, इसको हम कन्वर्ट कर लेंगे किलो वैट। तो किलो वैट में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, watt to kilo watt divide by thousand, kilo watt to watt multiply by thousand. फिर से एक बार लिख भी देता हूं यहाँ पे तुम्हें क्लियर हो जाए, याद रखो वैट टू किलो वैट, ऐसे केस में हम क्या करेंगे, डिवाइड बाई 1000, ठीक है। अगर तुम बात कर रहे हो किलो वैट टू वैट, ऐसे केस में हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई बाई 1000। समझ में आया? इसी को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, divide by ten raise to three, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है, divide by ten raise multiply by ten raise to three, ये भी चलेगा। तो I hope कि क्लियर हो गया होगा तुम्हें कॉन्सेप्ट। और हमने ये किलो वैट में यहाँ पे कन्वर्ट क्यों किया, क्योंकि आगे हम नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पे आवर्स की बात हो रही है, बड़ा यूनिट है, it's not in second. या तो तुम इसको सेकेंड में कन्वर्ट कर लो या फिर इसको किलो वैट में कर लो, दोनों में से तुम कुछ भी कर सकते हो, ठीक है। मतलब एक ही यूनिट में हमें सॉल्व करना है, ठीक है। टाइम कितना है, 10 घंटा है। energy कंज्यूम हमसे पूछ रहा है, तो energy कंज्यूम का फॉर्मूला क्या है, पावर इंटू टाइम, मैंने सिखाया आपको थ्योरी में। चलो डालते हैं सॉल्यूशन में, energy consume is equal to power into time. Power का वैल्यू कितना था, 25/100, ठीक है, बड़ा यूनिट। और टाइम कितना, 10 घंटे की बात हो रही है। ये 10 कैंसिल, यहाँ पे क्या आ जाएगा, 0 0 कैंसिल, तो यहाँ पे 100 हो जाएगा। 25 divide by 100 is equal to 0.25 kilo watt hour. Simple, डब्बा बनाओ, आंसर खत्म। अरे बहुत आसान है, बस यहाँ पे एक याद रखना, work डन को पोटेंशियल काइनेटिक में कन्वर्ट करना पड़ता है, डिपेंड्स की कौन सा सम है। और जब तुम्हारा बड़ा यूनिट चल रहा है तो किलो वैट में बात करोगे, जब छोटा यूनिट चल रहा है या एक ही यूनिट में रख के सॉल्व करना, सिंपल भाषा, ठीक है। चलो एक्सरसाइज का एग्जांपल नंबर 1 ले लेते हैं। अब देखो, an electric pump has 2 kilo watt power, how much water will it lift every minute. अब देखो यहाँ पे मिनट है, या तो हम इसको सेकंड, और यहाँ पे मीटर है, हम क्या करते हैं एसआई में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हर मिनट को हम सेकंड में कन्वर्ट कर लेंगे, ये किलो वैट को हम लोग क्या करेंगे, वैट में कन्वर्ट करेंगे। तो देखो दो किलो वैट मतलब किलो वैट से वैट कर रहा है तो मल्टीप्लाई बाय थाउजेंड, तो दो मल्टीप्लाई बाय थाउजेंड कितना हो जाएगा, दो हजार, two thousand, two thousand watt, समझ रहे हो। हाइट कितना है, टेन मीटर, एसआई में ही है, ये भी एसआई में है, ये भी एसआई है। और ये वन मिनट था, minute is not in SI, तो हमने एक मिनट में कितना सेकंड होता है, सिक्सटी सेकंड, तो हमने एसआई में कन्वर्ट कर लिया। तो सारे ही अब एसआई यूनिट, छोटे यूनिट से सारे, समझ गए। एसआई मतलब ऐसे छोटा नहीं होता है, एसआई मतलब होता है सिस्टम इंटरनेशनल, ठीक है। चलो अब हमें एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी में हमें पता है nine point eight metre per second square value है इसका। हमें फाइंड क्या करना है इसमें, मास ऑफ वाटर कितना वाला है, एन इलेक्ट्रिक पंप, इलेक्ट्रिक पंप है जो दो किलो वाट पावर लगा करके पानी को ऊपर खींच रहा है, तो कितना पानी खींच पा रहा है वो हमें पता करना है। How much water, mass of water मतलब। तो चलो फॉर्मूला क्या है, work डन अपॉन टाइम। अभी देखो यहाँ पे, जब ध्यान से देखना क्या होने वाला है। एमजीएच क्यों लिया हमने यहाँ पे पावर के जगह, सोचो, क्योंकि यहाँ पे जो work डन है पानी ऊपर जाके स्टोर होने वाला है, तो पानी एक स्पेसिफिक स्टेट में रहेगा, एक स्पेसिफिक पोजीशन में रहेगा, मतलब it will get converted into potential energy. तो यहाँ पे work done will get converted into potential energy, इसलिए फॉर्मूला में हम power is equal to work done के जगह एमजीएच ले रहे हैं अपॉन टाइम। चलो वैल्यूज डालो। अभी हमें मास निकालना है तो एम को ऐसे ही रहने दो, ये पावर इंटू टाइम हो जाएगा तो पीटी, और ये जो जीएच है ये नीचे आ जाएगा। अरेंज किया है, देखो फिर से बताता हूँ यहाँ पे एकदम अच्छे से बताता हूँ। Power is equal to M G H upon T है, सही है। मुझे मास चाहिए तो मास को इधर ही रहने दिया, ये पावर है, इससे क्या हो गया, ये टाइम मल्टीप्लाई हो गया, पी इंटू टी डिवाइड में उधर मल्टीप्लाई हो गया। बच्चों ये मास इधर रहने दिया, ये जी एच इधर मल्टीप्लाई में इधर डिवाइड में आ गया, तो M is equal to P T G H हो गया ना, P T G H upon G H मतलब, समझ गए। चलो मैं तो ऐसा मान के चलता हूँ कि मैं उनको सिखा रहा हूँ जिनको जल्दी समझ नहीं आता, ठीक है, मतलब समझना अच्छे से याद हो जाना चाहिए ना, इसलिए मैं ऐसे थोड़ा आराम आराम से सिखा रहा हूँ। बच्चों देखो P की वैल्यू 2000 है, T की वैल्यू 60 सेकंड्स था, G की वैल्यू 9.8 थी और हाइट 10 मीटर था। वैल्यूज डाला है, ये जीरो कैंसिल होगा, ये जीरो कैंसिल होगा, यहाँ पे 9.8 रहेगा, यहाँ पे 60, तो बेसिकली यहाँ पे क्या आ जाएगा 12, आ, ये क्या है 120,000, मतलब एक लाख बीस हजार, ठीक है। एंड यहाँ पे 98 आ गया, 9.8 इंटू टेन नाइन्टी एट आ गया, सिंपली कर लिया इसको। उसके बाद अगर आप करोगे तो मास जो इसको कैलकुलेट करने का जो मास आएगा one two two four point five K G है, केजी इज ऐसा यूनिट, तो हमें मास भी मिल गया। आसान था सम, यहाँ पे भी कॉन्सेप्ट क्या था, पोटेंशियल को ये work डन को potential energy में कन्वर्ट करना है, ठीक है। और दूसरा क्या था, आपको एक ही सिस्टम में रख के सॉल्व करना है, ये तो आपको पता ही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक्सरसाइज का एग्जांपल नंबर टू है। अब ये बहुत ही ज्यादा सिंपल एग्जांपल है, इसमें बस एक ही कॉन्सेप्ट है, मैं आपको दिखाता हूँ। कह रहा है कि 1200 वैट इलेक्ट्रिक आयरन, मतलब ये इलेक्ट्रिक आयरन का पावर है 1200 वैट। ये इलेक्ट्रिक आयरन हम डेली यूज करते हैं 30 मिनट तक। हम डेली कितने देर तक यूज करते हैं, 30 मिनट तक। 30 मिनट मतलब कितना घंटा, आधा घंटा, ठीक है। और how much total electric energy is consumed in the month of April, तो अप्रैल में हम कितना energy कंज्यूम कर लेंगे। Power is equal to hundred, twelve hundred watt दिया है, इसको मैं किलो वैट में कन्वर्ट कर रहा हूँ, तो watt to kilo watt divide by thousand कर लिया, ये याद रखो दिमाग में भैया। तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे दो जीरो कैंसिल, यहाँ पे दो zero cancel, twelve divide by ten is equal to one point two kilo watt.
टाइम कितना है, तीस मिनट यूज करते हैं तीस दिन तक। तीस मिनट का मतलब होता है आधा घंटा, जीरो पॉइंट फाइव आवर, आधा है इसका मतलब जीरो पॉइंट फाइव आवर, और तीस दिन तक तो ये कितना हो जाएगा, फिफ्टीन आवर्स हम यूज कर रहे हैं दिन टोटल। वो टोटल हम अप्रैल के महीने में कितने घंटे यूज कर रहे हैं, पंद्रह घंटे यूज कर रहे हैं। यहाँ पे घंटे में बात चल रही है इसलिए यहाँ पे किलो वैट लिया है, तभी तो किलो वैट आर आएगा, ठीक है। अगर वैट लेते तो नहीं चलता, यहाँ पे सेकंड लेना पड़ता। तो जब भी तुम वैट लोगे तो यहाँ सेकंड आना चाहिए, जब भी तुम किलो वैट लोगे तो आर आना चाहिए, ये भी दिमाग में रख सकते हो। चलो, energy consumed is equal to formula क्या, energy consume power into time. Power हमको पता है वन पॉइंट टू, टाइम पता है फिफ्टीन, डालो values. Energy consume power into time, power हमें पता था वन पॉइंट टू, टाइम हमें पता है फिफ्टीन, क्या आएगा one point two into fifteen, eighteen units. Eighteen units लिखो या एटीन किलो वैट आर लिखो, बात तो एक ही है। चलो आसान था एकदम। तो यहां तक हमने ऑलमोस्ट सारे न्यूमेरिकल्स भी भाई साहब खत्म कर लिया है एंड ये चैप्टर का सारा बचा दिया है। अगर इस चैनल को तुमने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो, किस बात का इंतजार है। शेयर करो इसके साथ। मैं इतना खुश इसलिए हूँ क्योंकि यार मैंने दूसरा चैप्टर भी खत्म कर दिया। मेरा शेड्यूल इतना बिजी है कि नामुमकिन जैसी बात हो जाती है रिकॉर्ड करना, फिर भी मैंने खत्म कर दिया। वीडियो फिर से आ जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब करो, अपने दोस्तों को शेयर करो। पूरा प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा, लेक्चर चैप्टर नंबर वन का भी, चैप्टर नंबर टू का भी, तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे जरूर जाना। टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो क्योंकि अगर तुम्हें कभी भी कुछ चाहिए होगा तो वहां पे कमेंट करोगे तो मैं फट से डाल दूंगा। बाकी take care, have a good day, अपना ख्याल रखना एंड मचाते रहना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर। हाँ एक बात और, अगर तुम वीडियो को यहां तक देख रहे हो तो मुझे जरूर बताना कि अगला चैप्टर कौन सा चाहिए। खैर इस चैप्टर के बाद मैं Classification Of Plants डालने वाला हूँ और उसके में डालने के बाद अगर तुम वो देखते हो तो तुम मुझे कमेंट में बताया करो कि तुम्हें अगला चैप्टर कौन सा चाहिए, तो मैं वो उस हिसाब से कर पाऊंगा काम। Thank you so much, take care, bye bye. मुस्कुराते रहो और मचाते रहो।